नमस्कार, स्वागत है आपका ABp news में। मैं हूं अवधेश। राज्यसभा चुनाव के लिए वोटिंग चल रही है और हर स्टेट पर निगाहें बनी हैं। हिमाचल की बात करते हैं जहां पर राज्यसभा चुनाव को लेकर वोटिंग जारी है और यहां पर भी वोटिंग का सिलसिला चल रहा है। सीधे रुख करते हैं सचिन का। सचिन, जिस तरीके से हिमाचल में एक सीट के लिए वोटिंग हो रही है, लेकिन बीजेपी ने अपना प्रत्याशी उतारकर यहां पर भी मामले को थोड़ा दिलचस्प बनाया है, क्या कुछ चल रहा है इस वक्त वहां पर?
जी देखिए, इस वक्त वोटिंग जो है वोटिंग अंडर प्रोसेस है, चली हुई है वोटिंग। मुख्यमंत्री सुखविंदर ठाकुर भी पहुंच चुके हैं, पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर यहाँ थे, तो वोटिंग जो है तमाम विधायक जो है यहाँ पहुंचे हैं। पर सवाल है सबसे बड़ा कि भारतीय जनता पार्टी ने जो प्रत्याशी खड़ा किया है वो क्योंकि वो कांग्रेस के बैकग्राउंड से हैं, तो बीजेपी ने उनको कैंडिडेट बना के ये कोशिश की है कि हम कांग्रेस के खेमे से जो है विधायक जो हैं वो उनके वोट जो है हासिल कर सकें इस चुनाव में। और इसी कॉन्फिडेंस के बेसिस पर जयराम ठाकुर पूर्व मुख्यमंत्री अभी बात कर रहे थे हम उनसे, उन्होंने कहा है कि बहुत सारे विधायक हैं कांग्रेस के जो अंतरात्मा की आवाज़ सुनेंगे।
सचिन, तो क्या यह ये माने कि जो उत्तर प्रदेश में इस वक्त चल रहा है वही स्थिति हिमाचल में बन रही है या बनाने की कोशिश है?
हालांकि उनकी बात का जवाब मुख्यमंत्री सुखविंदर ठाकुर ने जरूर दिया है। उन्होंने कहा है जी देखिए, वो स्थिति बन रही है ये कहना बड़ा मुश्किल है, पर कोशिश जरूर बीजेपी की तरफ से की जा रही है इस चीज़ की कि किसी ना किसी तरीके से कांग्रेस के जो कुछ एक विधायक हैं जो नाराज़ चल रहे हैं उनको किसी ना किसी तरीके से जो है भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के पक्ष में जो है उनका वोट जो है वो लिया जाए। कोशिश जरूर है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, पर चीफ मिनिस्टर सुखविंदर ठाकुर भी उतने ही कॉन्फिडेंट नजर आ रहे थे। जो बात उन्होंने सुबह की है कि अंतरात्मा की आवाज़ की बात उन्होंने की कि अंतरात्मा की आवाज़ सभी सुनेंगे, बड़े कॉन्फिडेंट तरीके से सुखविंदर ठाकुर ने इस बात को कहा है। हालांकि जयराम ठाकुर जो है वो इसी बात पे स्ट्रेस दे रहे थे कि अंतरात्मा की आवाज़ जो है कांग्रेस के विधायक सुनेंगे और खासकर उन विधायकों की बात जो है जो नाराज चल रहे हैं, खासकर कुछ एक विधायक जिनको मंत्री पद नहीं मिला वो जो है नाराज जो है मौजूदा जो सरकार है उससे चल रहे हैं।
जी
तो उस कैलकुलेशन के बेसिस पर ही बीजेपी ने जो है कैंडिडेट दिया है यहाँ हिमाचल में, और वो भी कैंडिडेट वो हैं जो पुराने कांग्रेस के।
बिल्कुल सचिन, और अगर हम हिमाचल प्रदेश की बात करें तो वहां पर एक प्रत्याशी जिताने के लिए फर्स्ट प्रेफरेंस के जो वोट हैं वो पैंतीस चाहिए, बीजेपी के पास पच्चीस विधायक हैं, तो क्या इस तरीके की संभावनाएं हैं कि नाराजगी का आलम कांग्रेस में इतना हो सकता है कि दस लोग बागी हो जाएं, या फिर ये माने कि ये एकदम क्लियर कट है कि कांग्रेस के प्रत्याशी यहां पर जीतने वाले हैं?
जी देखिए, इस बात की संभावना जो है क्योंकि बीजेपी उसी थ्योरी पे काम कर रही है, पच्चीस बीजेपी के विधायक हैं, तीन इंडिपेंडेंट हैं और आ, चालीस जो है कांग्रेस के विधायक हैं। तो अगर तीन इंडिपेंडेंट जो है बीजेपी के पक्ष में करते हैं और उस हिसाब से जो है बीजेपी को जो है सात वोट जो है और चाहिए, तो लाइकलीहुड जो है उसकी जो है चांसेस जो है कम नजर आते हैं, पर फिर भी बीजेपी की तरफ से कोशिश जरूर है इस बात की जो है वो की जा रही है।
बिल्कुल आ, सचिन, जिस तरीके से राजनीतिक समीकरण बन रहे हैं, आ, कुछ बयानबाजियां भी मंत्री पद को लेकर हुई थी, इन सब के बीच कांग्रेस खेमे में क्या चल रहा है कि अगर आ, क्योंकि उनके पास क्लियर है, आ, उनके पास नंबर्स हैं जीतने के लिए, तो क्या वहां से भी नाराज लोगों को साधने की कोशिशें चल रही हैं?
जी जी बिल्कुल कोशिश की गई है। पिछले दिनों मुख्यमंत्री ने डिनर डिप्लोमेसी जो होती है वो भी हुई है। तमाम चीज़ें जो है कोशिश जो है हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की लीडरशिप की तरफ से भी अपनी जो कुनबा है उसको ठीक करने के लिए की गई है। तमाम जो विधायक हैं उनसे जो नाराज़ भी चल रहे हैं उनसे भी जो है कम्युनिकेशन जो है वो किया गया था कि किसी ना किसी तरीके से जो है ये जो सिचुएशन बन रही है उसको जो है अवॉइड किया जा सके, टाला जा सके सिचुएशन को। तो कोशिश कांग्रेस की तरफ से भी हुई है, पर कोशिश जो है बीजेपी की तरफ से भी उतनी ही हुई है कि कांग्रेस के जो नाराज विधायक हैं उनको जो है अपनी तरफ किसी ना किसी तरीके से जो है किया जाए।
बिल्कुल सचिन, हमारे साथ आप बने रहिए, कुछ अपडेट्स और हैं वो हम आपको आ, उसके बाद आपके पास आएंगे। बड़ी खबर आ रही है हिमाचल प्रदेश में राज्यसभा चुनाव को लेकर, और जो बड़ी खबर है वो ये है कि जिस तरीके से कोशिशें चल रही है उसमें बीजेपी कोशिश यही है कि अगर तीन निर्दलियों का साथ मिलता है तो सात अगर कांग्रेस के मिलते हैं तो यहां पर स्थिति बन सकती है। और देखिए, बीजेपी ने विधायकों को आश्वासन दिया है, सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आ रही है। बड़ी खबर यह है कि बीजेपी की तरफ से आश्वासन दिया गया है कि विधानसभा चुनाव में समायोजन किया जाएगा। ये इस वक्त की बड़ी खबर है। बीजेपी के टिकट पर अगला चुनाव लड़ेंगे जो लोग क्रॉस वोटिंग करते हैं। अभिषेक हमारे साथ जुड़ गए। अभिषेक, सवाल यही उठ रहा था कि जो लोग क्रॉस वोटिंग करने जा रहे हैं, नाम तो सबको पता चल गए हैं, उनको क्या हासिल होगा? क्या बड़ी खबर है इस चीज को लेकर?
बिल्कुल, देखिए हमारे पास जानकारी है कि उनको बाकायदा आश्वासन दिया गया है कि उनको उनका समायोजन किया जाएगा और जो अगला चुनाव है वो बीजेपी के टिकट पर लड़ेंगे, इस बारे में बात हो गई है। और ये जो जब क्रॉस वोट की डील हुई है तो उसमें ये उनसे कहा गया है कि उनका टिकट अगला चुनाव में उनका टिकट बीजेपी का होगा, ये उनका आश्वासन दिया गया है। और इस बारे में हमारी जानकारी ये भी है कि प्रदेश नेतृत्व की केंद्रीय आलाकमान से बात भी हुई है और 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 ये सब कुछ आलाकमान की इस पर सहमति भी है कि वो बीजेपी में आएंगे और बीजेपी में लड़ेंगे अगला चुनाव, ये एकदम क्लियर है। और इसके साथ ही एक बात और है कि जो भविष्य में विस्तार होगा वहां भी ध्यान रखा जाएगा कि इनमें से कोई विधायक उसका वहां भी एडजस्टमेंट हो सकता है, क्योंकि जल्दी ही मैं एक जानकारी आपको और दूं, जल्दी ही योगी सरकार का विस्तार भी होने वाला है, तो उस विस्तार में भी इन जो क्रॉस वोट करने वाले विधायक हैं उनकी भी हिस्सेदारी हो सकती है।
बिल्कुल उनकी हिस्सेदारी होगी। अभिषेक हमारे साथ अब बने रहिए।
लेकिन सबसे बड़ी
एक और बड़ी खबर है, राज्यसभा चुनाव में Samajwadi Party को एक और झटका लग सकता है। बदायूं के बिसौली से Samajwadi Party के विधायक आशुतोष मौर्य भी बीजेपी उम्मीदवार को वोट कर सकते हैं। ये इस वक्त का बड़ा अपडेट है और बड़ा अपडेट यह है कि बदायूं के बिसौली से Samajwadi Party के विधायक आशुतोष मौर्य बीजेपी उम्मीदवार को वोट कर सकते हैं। तो क्रॉस वोटिंग को लेकर एक और बड़ी खबर आ रही है। उत्तर प्रदेश में राज्यसभा चुनाव में Samajwadi Party को एक और झटका लग सकता है। अभिषेक, बदायूं से भी बगावत की खबर है।
बिल्कुल देखिए, हमारे पास एक्सक्लूसिव खबर ये है कि आशुतोष मौर्य जो जो बदायूं से बिलसी से विधायक है Samajwadi Party के, वो बीजेपी को वोट कर सकते हैं। और मैं आपको जानकारी ये भी दे दूं कि इस पूरे ऑपरेशन में भी दयाशंकर सिंह का अहम रोल है, जो कि अभी मनोज पांडे को लेकर के यहां पर पहुंचे थे। दयाशंकर सिंह के जरिए आशुतोष मौर्य भी संपर्क में हैं, आशुतोष मौर्य भी बीजेपी को वोट कर सकते हैं। ये जो दस की संख्या दयाशंकर सिंह ने कही थी, उस दस की संख्या का हिस्सा आशुतोष मौर्य भी हैं।
जी
उनसे बातचीत हो चुकी है, <laughs> उनकी बात प्रदेश नेतृत्व से भी करा दी गई है और दयाशंकर सिंह लगातार।
बिल्कुल अभिषेक, और इन्हीं संख्याओं को लेकर एक और बड़ा अपडेट है, उस पर भी जाते हैं। Samajwadi Party को बड़ा झटका लग सकता है। एस पी के कई विधायक सुरेश खन्ना के साथ मुलाकात कर रहे हैं। Samajwadi Party के कई विधायक इस वक्त सुरेश खन्ना के कमरे में मौजूद हैं। ये इस वक्त की बड़ी खबर है। सीधे रुख करते हैं अपने सहयोगी संजय त्रिपाठी का। संजय, क्या बातचीत हो रही इन मुलाकातों में, क्या संकेत है इनके?
एक के बाद एक Samajwadi Party को झटका लग रहा है। कल जो डिनर पार्टी थी अखिलेश यादव की, उसमें आठ विधायकों का जाना ही अपने आप में एक झटके वाली बात है। और अब ये पता चल रहा है कि आठ से दस जो विधायक हैं वो एन डी ए के प्रत्याशियों को वोट करने जा रहे हैं। अभी जो हमारे सोर्सेस खबर बता रहे हैं कि वित्त मंत्री और संसदीय कार्य मंत्री सुरेश खन्ना के कमरे में।
बिल्कुल संजय, आपको रोकना चाहेंगे। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है और बड़ी खबर यह है कि मनोज पांडे की केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात होगी। तो ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर। आपको ABp news ने बताया था कि जिस तरीके से मनोज पांडे का मन बदल रहा है, उसमें जो केंद्रीय आला कमान है वहां से बातचीत हो रही है। वीरेश, सीधे आपके पास आ रहे हैं, क्या जानकारी मिल रही है?
देखिए, एक्सक्लूसिव जानकारी आपको दे दूं, कल रात मनोज पांडे की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से और अमित शाह से टेलीफोनिक वार्ता हुई है और मनोज पांडे दो से तीन दिन के अंदर दिल्ली में जाएंगे। अमित शाह से और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से उनकी मुलाकात होगी, ये पुख्ता जानकारी है। मनोज पांडे का ऑपरेशन सीधे दिल्ली हाईकमान कर रहा है। हाईकमान यानी अमित शाह, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। ये बड़ी खबर आपको दे दूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह से टेलीफोनिक वार्ता हुई है मनोज पांडे की और मनोज पांडे को आश्वासन दिया गया है। सोर्सेस से खबर, यहां मैं सूत्र लगा रहा हूं, सूत्र इस लिहाज से लगा रहा हूं कि अभी मैं टिकट बंटवारा इस नहीं कर सकता, मैं भारतीय जनता पार्टी संसदीय बोर्ड का चेयरमैन नहीं हूं, इसलिए सूत्र लगा रहा हूं। सोर्सेस से खबर यह दी गई है कि लोकसभा का चुनाव दो हज़ार चौबीस में रायबरेली से मनोज पांडे भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के तौर पर लड़ेंगे और मजबूत कैंडिडेट के तौर पर लड़ेंगे, यह आश्वासन दिया गया है।
जी
मनोज पांडे विधानसभा से इस्तीफा देंगे, मनोज पांडे Samajwadi Party से इस्तीफा देंगे। मनोज पांडे के लेवल की जो वार्ता है वो अमित शाह और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से हो रही है। नरेंद्र मोदी और अमित शाह से दो दिन के अंदर मनोज पांडे की दिल्ली में मुलाकात होगी, गहन विचार विमर्श होगा। न केवल रायबरेली बल्कि अमेठी पर भी बात की जाएगी, न केवल रायबरेली अमेठी बल्कि प्रतापगढ़ पर भी बात होगी, न केवल प्रतापगढ़ अमेठी बल्कि कौशाम्बी पर भी बात होगी।
जी
लगभग छह जिलों की जिम्मेदारी मनोज पांडे को दी जाएगी। जो सोर्सेस से खबर आ रही है वो सोर्सेस से खबर ये है कि राजेंद्र चौधरी हमारे साथ है, मुख्य प्रवक्ता। ये क्या हो गया, कैसे टूट फूट हो गई, ये इतनी सेंधमारी कहां से हो गई?
कहाँ टूट हो गई?
मुख्य प्रवक्ता हैं आप।
अभी अभी चार बजे पता चलेगा।
हाँ?
हमारा संघर्ष लोकतंत्र के लिए है, जनता के लिए है।
हाँ, जाहिर सी बात है।
हाँ,
तो आपने जो संघर्ष किया वो सब टूट फूट गए, ये सेंधमारी कैसे हो गई?
नहीं कहीं टूटता नहीं है संघर्ष, कभी संघर्ष कभी जाया नहीं होता है, हमेशा लोकतंत्र की ही जीत होती है,
लगातार इस्तीफे हो रहे हैं,
पांडे ने सचेतक दिया है, चर्चा है कि विधायकी
जनता का।
ये सब
अब आप
से इस्तीफा देंगे।
नाराजगी कहां से?
जानते हैं तो उससे क्या फर्क पड़ता है, लोकतंत्र में लोग आते जाते रहते हैं,
आते जाते नहीं, बड़े मजबूत नेता हैं सब।
आठ से दस लोग चले जाएंगे, चौधरी साहब फर्क नहीं पड़ेगा।
ये हाँ,
मजबूत जनता होती है, कोई हाँ, को, जनता के साथ है।
तो जनता जनता ने सौ से ज्यादा आपको दिया।
जनता जनता ही की असली ताकत है, जनता ही है।
आ, आ, आप लोगों पे असर पड़ता है, असर पड़ता है।
कोई कोई असर नहीं पड़ता जो संघर्ष करते हैं लोकतंत्र के लिए।
भारतीय जनता पार्टी हाईकमान सीधे नजर बनाए हुए Samajwadi Party के विधायकों पर।
लोकतंत्र के लिए आपातकाल में भी जेल की यातना सही है, हम लोकतंत्र के लिए जी
आप ऑपरेशन साइकिल, ऑपरेशन साइकिल कर रही है, ऑपरेशन साइकिल भारतीय जनता पार्टी।
साइकिल साइकिल हमेशा गतिवान रहती है।
साइकिल गतिवान रहती है, गतिवान की तरीके से दूसरे जगह चली जा रही है।
नहीं, जानकारी चार बजे पता लगेगी।
प्रभावित कर कोई प्रभाव
चार जानकारी नहीं है, ये उन्हीं से पूछिए।
आपके पास तो स्वामी प्रसाद भी नहीं रहे, मनोज भी नहीं रहे,
अच्छा, उन्हीं से पूछिए।
राजेंद्र जी, आप आप लोगों का गणित कहाँ फेल हो गया?
आपके पास तो ना गणित कहाँ फेल हो गया?
कोई गणित हमारा नहीं है, हमारा गणित जनता का गणित है और जनता का और जनता का गणित सफल है।
आप लोगों से लोग नाराज क्यों हैं?
श्री अखिलेश यादव जी देश के बड़े नेता हैं।
इन लोगों पर क्या कार्रवाई होगी? इन विधायकों पर क्या कार्रवाई होगी?
अब चार बजे के बाद बताएंगे ना, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी तय करेंगे।
क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे? राष्ट्रीय अध्यक्ष जी तय करेंगे। राजेंद्र चौधरी मुख्य प्रवक्ता Samajwadi Party, इनके पास कहने के लिए कुछ बचा नहीं है, क्या कहेंगे? कह रहे हैं जनता फैसला करेगी। जाहिर सी बात है, जनता ही फैसला करके मतदान करती है और उसके बाद से नेता इधर के उधर चले जाते हैं।
जी
ये बिहार नहीं बल्कि यूपी है और यू
बिल्कुल, तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यह है कि मनोज पांडे की मुलाकात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से होगी। दो तीन दिन में मुलाकात संभव है। Samajwadi Party के कद्दावर नेता, ऊंचाहार से विधायक Samajwadi Party के, लेकिन यह बड़ा झटका लगा है और राज्यसभा चुनाव के मौके पर मनोज पांडे ने जिस तरीके से मुख्य सचेतक पद से इस्तीफा दिया और अब बड़ी खबर यह आ रही है कि सीधे केंद्रीय आला कमान से उनकी बात हो रही है बीजेपी के, और अगले दो से तीन दिन के भीतर उनकी केंद्रीय गृह मंत्री और प्रधानमंत्री के साथ मुलाकात हो सकती है। वीरेश जी सीधे आपके पास आ रहे हैं, और क्या जानकारी है मनोज पांडे को लेकर?
देखिए, मनोज पांडे को यह जिम्मेदारी दी गई है कि छह जिलों को किस रूप में देखा जाए, ब्राह्मण वोटों को जो नाराज हैं Samajwadi Party से, स्वामी प्रसाद मौर्य और तमाम जो उनके नेता हैं जो सनातन धर्म को लेकर जिस तरीके से अनाप शनाप बयान दिए हैं, उनको किस रूप में एकजुट किया जाए। जब स्वामी प्रसाद मौर्य ज्यादा बोल रहे थे, अनाप शनाप बयानबाजी कर रहे थे सनातन धर्म को लेकर, उस वक्त मनोज पांडे ने जो बीड़ा उठाई थी, स्वामी प्रसाद मौर्य का विरोध किया था। स्वामी प्रसाद मौर्य को ने और उनके ऊपर कहा था कि ये मेंटल हो चुके हैं, पागल हो चुके हैं, तमाम तरह के हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा था कि मनोज पांडे भाजपा के एजेंट हैं।
जी
तो ये जो एजेंट और पागल होने की बातें थी वो सतह पर आ गई हैं और मनोज पांडे को जिम्मेदारी दी गई है ब्राह्मण वोटों को जोड़ना, न केवल रायबरेली बल्कि अमेठी में भी काम।
बिल्कुल बिल्कुल, तो ये बड़ी खबर अब ये है कि मनोज पांडे का मन बदल गया है। वीरेश जी हमारे साथ आप बने रहिए, हमारे साथ सभी सहयोगी बने हुए हैं। वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, लेकिन इस बड़ी खबर पर निगाहें बनी हुई है क्योंकि उत्तर प्रदेश का राज्यसभा चुनाव बेहद दिलचस्प मोड़ पर है और क्रॉस वोटिंग की खबरों ने सियासत की नींदें उड़ा रखी हैं। और इस वक्त की बड़ी खबर का रुख करते हैं। बड़ी खबर मनोज पांडे को लेकर यह उनकी नेम प्लेट हटा दी गई है। सचेतक पद की जो नेम प्लेट है उसे हटा दिया गया है। ये देखिए तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं ABP news पर, एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपके सामने हैं। मनोज कुमार पांडे जो मुख्य सचेतक हैं, विधानसभा में जो नेम प्लेट लगी थी वो हटा दी गई है। संजय त्रिपाठी बने हुए हैं। संजय, तस्वीरें भी अब गवाही देने लगी हैं कि उत्तर प्रदेश में क्या चल रहा है, समाजवादी खेमे में क्या चल रहा है।
बिल्कुल, आज की सबसे बड़ी राजनीतिक हलचल यही है कि मनोज पांडे ने जिस तरह से मुख्य सचेतक पद से इस्तीफा दिया है वो Samajwadi Party के लिए एक बड़ा झटका है। और ऐसे में उनकी जो नेम प्लेट विधानसभा के भीतर लगी हुई है, यही रास्ता विधानसभा को अंदर जाता है और फर्स्ट फ्लोर पर मनोज पांडे का दफ्तर है और उसके बाहर जो उनकी plate number plate name plate लगी हुई थी मुख्य सचेतक की, उसको फिलहाल हटा दिया गया है क्योंकि उन्होंने इस अहम पद से इस्तीफा दे दिया है। Samajwadi Party के कई पदाधिकारी, राजपाल कश्यप जी इस्तीफा दे दिया मनोज पांडे जी ने, बड़ा झटका Samajwadi Party के लिए।
देखिए, Samajwadi Party से जनता तो नहीं इस्तीफा दे रही है, जनता से नेता पैदा होता है, नेता से जनता नहीं पैदा होती है, जनता नेता पैदा करती है। जनता माननीय अखिलेश यादव जी के साथ में है।
देखिए, राज्यसभा को रण को लेकर लगातार बड़ी कवरेज ABP news पर आप देख रहे हैं। उत्तर प्रदेश में किस तरीके से राज्यसभा चुनाव को लेकर खेला ऐसा हो रहा है कि बीजेपी का पलड़ा इस वक्त Samajwadi Party या यूं कहें कि इंडिया गठबंधन के मुकाबले भारी पड़ता हुआ नजर आ रहा है। और इसी तरीके से हलचल इस वक्त जो राज्यसभा के लिए चुनाव हिमाचल प्रदेश में हो रहा है वहां पर भी देखने के लिए मिल रही है। हिमाचल से इस वक्त बड़ी खबर यह आ रही है कि कांग्रेस के एक विधायक हैं, वो वोट डालने के लिए नहीं पहुंचे हैं। हिमाचल प्रदेश राज्यसभा चुनाव कांग्रेस के कुछ एम एल एज़ की क्रॉस वोटिंग करने की बात भी सामने निकल कर आ रही है, सूत्र ये जानकारी दे रहे हैं। लेकिन महत्वपूर्ण ये कि कांग्रेस के एक एम एल ए जो वोट डालने के लिए नहीं पहुंचे हैं, सुदर्शन बबलू इनका नाम है, ये पंजाब के होशियारपुर में एक अस्पताल में भर्ती हैं। और इनके बारे में यहां पर आपको बताना इसलिए जरूरी हो जाता है क्योंकि ये जो सुदर्शन बबलू हैं, बाकायदा इन्हें पंजाब से हिमाचल लाने के लिए, ताकि राज्यसभा चुनाव में ये वोट डाल सकें, मुख्यमंत्री की तरफ से चौपर तक की सुविधा करवाई गई। बावजूद इसके सुदर्शन बबलू जो पंजाब के होशियारपुर में अस्पताल में भर्ती हैं, वो वोट डालने के लिए नहीं आए हैं। तो क्या हिमाचल में भी किसी तरीके का कोई खेला राज्यसभा चुनाव में होता हुआ नजर आ रहा है? ये अपने आप में महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है क्योंकि हिमाचल सीट एक है, कांग्रेस की तरफ से अभिषेक मनु सिंघवी उम्मीदवार हैं और बीजेपी ने इस राज्यसभा चुनाव को बेहद दिलचस्प बना दिया जिस तरीके से हर्ष महाजन को यहां से चुनाव मैदान में उतारा गया है। और ऐसे में सीधे अब आपको लेकर चलते हैं, हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी रोहित सावल इस वक्त मौजूद हैं। रोहित, एक तरीके से साख की लड़ाई हिमाचल का ये राज्यसभा चुनाव कांग्रेस के लिए बना हुआ है, जहां से अभिषेक मनु सिंघवी चुनाव मैदान में, बीजेपी ने रोचक बनाया हर्ष महाजन को चुनाव मैदान में उतारकर, मुख्यमंत्री की तरफ से कोशिश की गई अपने कुनबे को एकजुट रखने की, चौपर तक भेजा गया लेकिन सुदर्शन बबलू नहीं आए, होशियारपुर में एडमिट है।
जी बिल्कुल।
क्या है खबर?
देखिए रोमाना, हिमाचल में राज्यसभा चुनाव से जुड़ी हुई इस वक्त की मैं बड़ी खबर आपको बता दूं। यह सुदर्शन बबलू विधायक हैं चिंतपूर्णी से कांग्रेस के, वो पंजाब के होशियारपुर में एक अस्पताल में भर्ती हैं, वो बीमार हैं, लेकिन वो वोट डालने शिमला नहीं पहुंचे। खबर यह भी है कि मुख्यमंत्री ने उनको लाने के लिए चौपर तक भेजा, लेकिन वो शिमला अभी तक वोट देने नहीं पहुंचे हैं। और रोमाना, इस वक्त की बड़ी खबर जो सूत्र बता रहे हैं कि खबर है कि हिमाचल में कांग्रेस के कुछ विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की है। अब ये आंकड़ा कितना है, वो लोग कौन कौन है, ये तस्वीर होना भी बाकी साफ है, लेकिन ये खबर आ रही है कि कुछ विधायक हैं कांग्रेस के जिन्होंने क्रॉस वोटिंग की है। और रोमाना, बड़ा दिलचस्प हो गया हिमाचल में राज्यसभा का रण। एक सीट का ये चुनाव है, लेकिन इस चुनाव के कई बड़े संदेश हैं। देखिए रोमाना, अगर बात करें भारतीय जनता पार्टी की, बीजेपी के पास पच्चीस विधायक अपने हैं, तीन निर्दलीय हैं जो भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं और बीजेपी को वोट भी करेंगे, इस तरह की खबरें लगातार आ रही थी, तो यह आंकड़ा अट्ठाईस हो जाता है ऐसे में। लेकिन अगर राज्यसभा में अपने प्रत्याशी को भेजना है तो पैंतीस विधायकों की जरूरत है। और अभी जो खबर आ रही है, हालांकि अभी सारे लोगों ने वोट नहीं किया है, शुरुआती दौर है वोटिंग का, लेकिन अभी जो खबर आ रही है वो ये कि कांग्रेस के कुछ विधायक ऐसे हैं जो खबर आ रही है कि उन्होंने क्रॉस वोटिंग की है और एक विधायक शिमला नहीं पहुंचे हैं, वो बीमार हैं, होशियारपुर के एक अस्पताल में भर्ती हैं। कल तक कांग्रेस के बड़े नेता दावा कर रहे थे कि वो आएंगे, शिमला में वोट करेंगे, लेकिन जो सुदर्शन बबलू हैं, चिंतपूर्णी से कांग्रेस के विधायक हैं, वो शिमला नहीं पहुंचे मतदान करने के लिए। ऐसे में कांग्रेस में एक असमंजस की स्थिति हिमाचल में पैदा जरूर हुई है। एक विधायक पहुंचे नहीं है, कुछ विधायकों के क्रॉस वोटिंग की खबर है, लेकिन कोई कुछ बोलने को तैयार नहीं है, अलग सा सन्नाटा है। ऐसे में हिमाचल की राजनीति के लिहाज से यह सिर्फ एक राज्यसभा का चुनाव नहीं है, इसके बड़े संदेश हैं। जी रोमाना।
तो तूफान आने से पहले जो सन्नाटा महसूस किया जाता है, क्या ये उस तरीके का सन्नाटा है? ये भी अपने आप में बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। जिस तरीके की उठापटक की एक आशंका इस वक्त हिमाचल की सियासत में जताई जा रही है, इस बीच जो सुक्खू सरकार चल रही थी उस सरकार को लेकर खुद कांग्रेस के भीतर से ही जो सुगबुगाहट थी, जो असंतुष्ट स्वर सामने निकल कर आ रहे थे, कहीं ना कहीं वो सब भी इस राज्यसभा चुनाव में कांग्रेस पर भारी पड़ता हुआ नजर आ रहा है। रोहित।
बिल्कुल रोमाना, देखिए लगातार हिमाचल में कांग्रेस के भीतर की जो गुटबाजी है, सरकार के भीतर की जो गुटबाजी है, वो लगातार सुर्खियां सुर्खियों में रही है, अखबारों में, टेलीविजन चैनल्स में। लेकिन देखिए जैसे ही राज्यसभा का चुनाव है, हिमाचल में कांग्रेस के पास पूरा नंबर है, यानी आराम से कांग्रेस के प्रत्याशी अभिषेक मनु सिंघवी राज्यसभा जा सकते हैं। उसके बावजूद पच्चीस विधायकों वाली भारतीय जनता पार्टी हर्ष महाजन को चुनाव में उतारती है बिल्कुल आखिरी मौके पर। किसी को कोई उम्मीद नहीं थी। अचानक से नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर विधायकों के साथ हर्ष महाजन के साथ पहुंचते हैं, नॉमिनेशन फाइल करवाते हैं हर्ष महाजन का, और उसका जीत के दावे भी होने लगते हैं। और बार बार मुख्यमंत्री उप पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर कह रहे हैं कि हम अपील करते हैं कांग्रेस के लोगों से कि अंतरात्मा की आवाज पर वोट करें। और अभिषेक मनु सिंघवी पर कई तरह के आरोप भी लगाए कि वो हिमाचल सरकार के खिलाफ कोर्ट में कई कई कोर्ट में पेश हुए, इस तरह की बातें भी कही गई। लेकिन देखिए सीधे तौर पर भारतीय जनता पार्टी की नजर कांग्रेस के असंतुष्ट खेमे पर थी, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। और कांग्रेस के भीतर भी जो कांग्रेस की टॉप लीडरशिप है वो भी इस बात को लेकर हमेशा शंकित थी। यही वजह है कि तमाम जो बड़े नेता हैं, चाहे प्रदेश प्रभारी हो, राजीव शुक्ला हो, सब लोग शिमला पहुंचे। कल देर रात विधायकों से मशवरा उन्होंने भी किया। लेकिन इस बीच जो खबर आई आ रही है, जो शुरुआती दौर पर जो खबर आ रही है रोमाना, एक विधायक का शिमला नहीं पहुंचना और कुछ विधायकों की क्रॉस वोटिंग की खबर। अब ये जो कुछ विधायक हैं, ये कौन कौन हैं, ये आंकड़ा कितने विधायकों का है, ये देखना दिलचस्प होगा। क्योंकि अगर ये आंकड़ा बढ़ता है, भारतीय जनता पार्टी को ऐसी स्थिति में जो अभी मौजूदा स्थिति है, पच्चीस भारतीय जनता पार्टी के, तीन निर्दलीय, ऐसे में सात वोट की जरूरत है। अगर अगर कहीं सात कांग्रेस की तरफ से क्रॉस वोटिंग होती है तो कांग्रेस को बड़ा झटका लग सकता है हिमाचल प्रदेश में। रोमाना, इस बात से बिल्कुल भी इनकार नहीं किया जा सकता है।
बिल्कुल, और अब ये तस्वीर भी साफ हो रही है ना, वो जिस तरीके से पजल के जो पीसेस हैं वो सब अपनी अपनी जगह पर फिट होते हुए नजर आ रहे हैं और इसी के आधार पर समझा जा सकता है, क्योंकि आला कमान भी इस बात से वाकिफ था और जो बात आप कह रहे हैं कि साहब अंतरात्मा की आवाज पर वोट कीजिए, जो जयराम ठाकुर की तरफ से अपील की जा रही है, वो कहीं अंतरात्मा की आवाज पर वोट करने वाली अपील कांग्रेस का खेल ना बिगाड़ दे। इसी वजह से खुद सोनिया गांधी, जिनके लिए कहा जा रहा था कि साहब वो हिमाचल के जरिए राज्यसभा पहुंचेंगी, उनके लिए हिमाचल का रास्ता नहीं, राजस्थान का रास्ता चुना जाता है। तो मतलब कांग्रेस आला कमान भी हिमाचल को लेकर पूरी तरीके से आश्वस्त नहीं था, डर था कि खेला हो सकता है।
बिल्कुल रोमाना, बिल्कुल सही आपने कहा। देखिए कांग्रेस की जो टॉप लीडरशिप है वो उसको खुद शंका थी, यही वजह थी कि सोनिया गांधी का नाम चला, प्रियंका गांधी का नाम चला और सोनिया गांधी को राजस्थान से भेज दिया गया। हालांकि मैं आपको बता दूं, मेरे पास पुख्ता खबर है कि कांग्रेस के हिमाचल प्रदेश की जो कांग्रेस की टॉप लीडरशिप है प्रदेश की, उन सब ने कहा कि सोनिया जी यहां से आए, चुनाव लड़े, हम उनको जिताकर राज्यसभा भेजेंगे। लेकिन रोमाना बिल्कुल सही आपने कहा, लेकिन दिल्ली में बैठी हुई कांग्रेस की लीडरशिप को प्रदेश कांग्रेस के नेताओं पर भरोसा नहीं था। और आज जो जिस तरह की अभी शुरुआती दौर में जो खबरें आ रही हैं कि एक विधायक अस्वस्थ है, कुछ विधायकों के क्रॉस वोटिंग की खबर आ रही है, तो यही यही वो डर था कि सोनिया गांधी को हिमाचल से नहीं लड़वाया गया। हालांकि अभी कुछ देर इंतजार और करना होगा। लेकिन रोमाना देखिए, मैं बार बार आपको एक बात कह रहा हूं, एक बात बड़ी गौर करने वाली है, ये हिमाचल में सिर्फ एक राज्यसभा सीट का चुनाव नहीं है, कल हिमाचल में बजट पेश होना है, फाइनेंस बिल आना है। अगर अगर कहीं क्रॉस वोटिंग की स्थिति बनती है तो क्या कुछ होता है, बड़ा दिलचस्प देखना होगा, बड़ा दिलचस्प जानना होगा। ऐसे में उत्तर प्रदेश के बाद उत्तर प्रदेश में जिस तरह से Samajwadi Party में बड़ी फूट हुई है, करीब करीब दस के करीब विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की खबर उत्तर प्रदेश से आ रही है और साथ ही साथ अब हिमाचल प्रदेश से भी इस तरह की खबरें आ रही हैं।
जी
हालांकि हिमाचल में भी आंकड़ा साफ नहीं हो पाया रोमाना, क्योंकि हिमाचल में बीजेपी को सात वोट चाहिए जीतने के लिए, लेकिन अगर सात वोट वोटों की क्रॉस वोटिंग होती है तो आप सोच सकते हैं कि हिमाचल प्रदेश में कितना बड़ा राजनीतिक संकट गहरा सकता है।
जी जी
जी रोमाना।
नहीं नहीं मतलब इसमें तो तस्वीर बिल्कुल बदल जाएगी ना रोहित, क्योंकि अगर हम उत्तर प्रदेश से कंपेयर करें तो उत्तर प्रदेश में Samajwadi Party जहां पर दस विधायकों की सेंधमारी का मामला बताया जा रहा है, Samajwadi Party विपक्ष में है भाई, लेकिन हिमाचल के अंदर स्थिति बिल्कुल उलट है। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस सत्ता में है और ऐसे में अगर कांग्रेस में बीजेपी ये सेंधमारी करने में कामयाब होती है, पच्चीस बीजेपी के अपने विधायक हैं, तीन जो निर्दलीय हैं वो बीजेपी के साथ हैं, मतलब आंकड़ा अट्ठाईस पर आता है, जीत के लिए आपको पैंतीस चाहिए और ऐसे में अगर सात और विधायकों का जुगाड़ मतलब कांग्रेस के भीतर सेंधमारी बीजेपी करने में कामयाब हो जाती है, फिर तो सीधे सीधे ये तलवार लटक रही है हिमाचल सुक्खू की कांग्रेस सरकार पर। यही मायने निकाले जाएंगे इस बात के। तो रोहित,
बिल्कुल रोमाना, देखिए आपने बिल्कुल सही कहा। मैंने वही कहा कि अभी खबर है कि कुछ विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की है, आंकड़ा सामने नहीं आया है, लेकिन अगर ये आंकड़ा कहीं सात या सात को पार कर जाता है तो बिल्कुल आपने सही कहा कि तलवार लटकी हुई है, बड़ा राजनीतिक संकट हिमाचल प्रदेश में हो सकता है, क्योंकि बजट पेश होना है रोमाना, फाइनेंस बिल पेश होना है विधानसभा में। अगर फाइनेंस बिल पारित नहीं होता तो आप जानती हैं क्या होता है। तो ऐसे में बड़ा संकट, ये राज्यसभा चुनाव में तो मुंह की खानी पड़ेगी, लेकिन सामने एक और सियासी संकट खड़ा होगा कांग्रेस के सामने।
अगर ये क्रॉस वोटिंग का आंकड़ा सात या सात से पार जाता है। रोमाना,
तो ये तो सुक्खू सरकार के लिए एक तरीके से बिल्कुल चुनाव के नतीजों जैसी घड़ी और स्थिति यहां पर बनती हुई नजर आ रही है। सुक्खू सरकार पर यहां पर तलवार लटकती हुई नजर आ रही है। इस बीच तस्वीरें आपको दिखाते हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो लखनऊ विधानसभा से बाहर निकल रहे हैं। तस्वीरें आपके सामने हैं, अपनी गाड़ी में बैठ गए हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और यहां से अब वो अपने आवास जाएंगे, जहां पर बताया जा रहा है कि दोपहर बारह बजे योगी आदित्यनाथ की मुलाकात मनोज पांडे से करवाई जाएगी। हालांकि मुलाकात तो एक औपचारिक तौर पर यहां विधानमंडल में भी हुई है, लेकिन जो तफसील से दोनों नेताओं में बातचीत है वो बातचीत होगी दोपहर बारह बजे, जब मनोज पांडे योगी आदित्यनाथ के घर पर जाकर उनसे मुलाकात करेंगे। और एक बार फिर से हिमाचल प्रदेश में जिस तरीके की सियासी उठापटक की सुगबुगाहट सुनाई दे रही है और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह बीजेपी के उस जीत के दावे में छिपी हुई है, जो बीजेपी दावा कर रही है कि वो राज्यसभा अपने उम्मीदवार को भेजेगी। और अगर ऐसा हो जाता है रोहित, मतलब बीजेपी का उम्मीदवार हिमाचल में बाजी मार ले जाता है, फिर तो मतलब संकट सीधे हिमाचल कांग्रेस सुक्खू सरकार पर।
बिल्कुल रोमाना, बड़ा संकट। मैं बार बार कह रहा हूं कि खबर है कुछ विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की है। जैसे ये आंकड़ा साफ होता, अगर ये आंकड़ा सात या सात के पार जाता है तो निश्चित तौर पर हिमाचल प्रदेश में बड़ा राजनीतिक संकट, राजनीतिक संकट गहरा जाएगा। बीजेपी सीट अगर जीत गई राज्यसभा की, ये तो राज्यसभा का चुनाव हुआ, लेकिन कल बजट पेश होना है, ऐसे में एक बड़ा संकट सामने है। और बड़ी बात रोमाना यह है कि एक विधायक अभी अस्पताल में भर्ती है, उनको लाने के लिए मुख्यमंत्री ने चौपर तक भेजा, यह भी खबर है, लेकिन वो शिमला नहीं पहुंचे। कुछ विधायकों की क्रॉस वोटिंग की खबर है। कांग्रेस के तमाम बड़े नेताओं से संपर्क करने की कोशिश हम लगातार कर रहे हैं, लेकिन वहां पर उस फ्रंट पर चुप्पी साधी हुई है। हालांकि मुख्यमंत्री का भी एक बयान आया और उस बयान को भी हम सुनाएंगे कि सुखविंदर सिंह सुक्खू मुख्यमंत्री क्या कुछ कह रहे हैं, लेकिन उन्होंने भी अपने बयान में ये सब बातें कही। उन्होंने कहा देखिए वैसे तो ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं हो सकता है अंतरात्मा की आवाज पर, लेकिन खरीद फरोख्त हो सकती है, इस तरह की शंका उन्होंने जाहिर की। यानी कॉन्फिडेंस उस फ्रंट पर भी नहीं दिख रहा है रोमाना, यह बड़ी खबर है। यानी हिमाचल में ये एक राज्यसभा सीट का बयान।
आप आप जिस बयान का जिक्र कर रहे हैं रोहित, जरा वो सुना देते हैं दर्शकों को, क्या कह रहे हैं हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री। जीत को लेकर पूरी तरीके से आश्वस्त क्यों सुनाई नहीं पड़ रहे हैं हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री, जरा खुद सुनिए आप।
बातचीत करने के बाद आगे मैं बता सकता हूँ। और निश्चित रूप से हमने सभी विधायकों से कहा है, सभी विधायकों ने वोट डाला है और मैं कह सकता हूं कि सबने वोट पार्टी की विचारधारा के ऊपर डाला है और अब जब परिणाम आएगा उसके बाद ही कुछ हम कह सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी में अंतरात्मा नाम की कोई चीज़ थोड़ी है, वहाँ तो पैसे आत्मा अंतरात्मा चलती है। तो निश्चित तौर पर ये इसमें मैं कह सकता हूँ कि अंतरात्मा की बात पर वोट नहीं हो, होता, विचारधारा पर वोट होता है। और जो लोग पार्टी से विरोध में कोई वोट डालता है तो कहीं ना कहीं उनकी उन्होंने कुछ ना कुछ सौदेबाजी की होती है।
तो ये जो बयान है अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है रोहित। न सिर्फ बयान की जब नतीजा आएगा तभी कुछ कहा जा सकता है, और साथ ही साथ बॉडी लैंग्वेज अपने आप में यहां पर बहुत कुछ बयां हो रहा है।
रोमाना, मुझे लगता है कि एक बार फिर से दर्शकों को यह बयान हमें सुनाना चाहिए।
मैं आपको रोकूंगी, जरा सा सुन लेते हैं क्या कह रहे हैं अखिलेश यादव।
<clears throat> देखिए देखिए <clears throat> जहां तक चुनाव का सवाल है और जिन परिस्थितियों में चुनाव हो रहा है, हर एक में साहस नहीं होता है जो सरकार के खिलाफ खड़ा हो जाए। सरकार के खिलाफ खड़े होने में साहस चाहिए और दबाव तो हर एक पे बनाया जाता है। ये बात कौन नहीं जानता है कि भारतीय जनता पार्टी जीतने के लिए कोई भी हथकंडा अपनाएगी। जिस भारतीय जनता पार्टी ने चंडीगढ़ में बेईमानी की हो, बैलेट से जब वोट पड़ा जीतने के लिए उन बैलेटों को किस तरीके से बिगाड़ा गया, किस तरीके से वोट खराब किया गया और अधिकारी के माध्यम से, उस समय अगर सी सी टी वी ना होता और बैलेट से वोट ना पड़ा होता तो शायद भारतीय जनता पार्टी को इस तरह से बदनाम होते हुए नहीं कोई देख पाता। जहां तक यूपी का सवाल है, राज्यसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने सब कुछ किया है वोट लेने के लिए और जो लोग गए हैं उनमें साहस नहीं रहा होगा सरकार के खिलाफ खड़ा होने में। देखिए, कार्रवाई निश्चित होगी क्योंकि पार्टी के जितने भी हमारे साथी हैं उनका मानना है कि ऐसे लोगों को दूर कर दीजिए। अभी तक तो कद्दावर नेता लग रहे थे, लेकिन कद्दावर नेता निकले नहीं, ये बात समझ में आ गई।
अच्छा, आप आप जा सकते हैं ये लोग।
हैं? देखिए, मैंने मैंने आपसे कहा कि सरकार के खिलाफ वोट डालने में साहस की ज़रूरत है, साहस की ज़रूरत है। अब वो नहीं दिया होगा वोट, अभी तक नहीं आई है तो वो जाने, क्योंकि उनकी भी आ, क्या बोला था अभी आपने, अंतरात्मा से, तो मैं किसी की अंतरात्मा के बारे में नहीं जानता हूँ, मेरी अंतरात्मा के बारे में किसी के नहीं मैं जानता हूँ।
आपको अनुमान था कि
कोई बात नहीं, जब जो भोज में नहीं आए, चर्चाएं आपके माध्यम से भी थी, चर्चाएं और तरह से भी थी। अब उन बातों को आप बेहतर समझते होंगे कि कोई क्यों चला गया, किसी को सिक्योरिटी की ज़रूरत रही होगी, किसी को धमकाया गया होगा कि आपके मुकदमे पुराने हैं, आपका इतना रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, आपको ये लाभ दे दिया जाएगा। सुनने में तो बहुत कुछ चीज़ें आ रही हैं, सुनने में तो पैकेज के बारे में भी आ रही हैं, वो बात समझ में नहीं आ रही कि वो पैकेज छोटा था कि पैकेज बड़ा था।
अच्छा अध्यक्ष जी, आपका जो
अगर आपको समझ में आ रहा हो तो मुझे ज़रूर जानकारी देना। उनके बारे में, किसके बारे में क्या कहें, किसके बारे में हम क्या कहें।
आपने बात भी की थी अखिलेश जी, आपके यहाँ से बात की गई थी, राजा भैया से बात की गई थी, आपके यहाँ से आप प्रदेश अध्यक्ष ने बात की थी।
आपने बात की थी उन लोगों से।
देखिए, कई बार कुछ लोग, कुछ होता है खबरों में रहने के लिए।
अच्छा, आप
देखिए, लोकसभा लोकसभा चुनाव जो उत्तर प्रदेश का होने जा रहा है वो उत्तर प्रदेश की जनता देख रही है। क्या क्या वो नौजवान जो दौड़ाए जा रहे हैं, जिन पे लाठी पड़ रही है, क्या वो भूल जाएंगे भारतीय जनता पार्टी को? जो लाखों लाख नौजवान परीक्षा दे करके घर लौटा, किराया कहाँ से लाया था, खाने पीने का इंतजाम क्या किया था, कैसे वो रहे थे, कैसे परीक्षा लिखी, और उसके बाद पेपर आउट हो गया, लीक हो गया पेपर, सरकार ने लीक कराया। और सरकार, मैंने पहले भी कहा फिर कहता हूँ, सरकार ने अगर पहले ही जब लीक हुई थी परीक्षा,
अखिलेश यादव को आप सुन रहे थे। एक तरीके से हार मानते हुए अखिलेश यादव मीडिया के सामने नजर आ रहे हैं, कह रहे हैं सबकी हिम्मत नहीं होती है सरकार के खिलाफ खड़ा होने की, और ऐसे में किसकी अंतरात्मा किसको क्या निर्देश दे रही है इसके बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता हूं। कुल मिलाकर फिलहाल उत्तर प्रदेश राज्यसभा के लिए जो वोटिंग हो रही है उसमें साफ तौर पर पलड़ा जो है वो बीजेपी का भारी नजर आ रहा है।
राज्यसभा चुनाव में तीन राज्यों में वोटिंग चल रही है। उत्तर प्रदेश से बड़ी खबर है, एक और सपा विधायक ने क्रॉस वोटिंग कर दी है। तो यूपी में दस सीटों पर जो वोटिंग चल रही है राज्यसभा चुनाव के लिए, उसमें Samajwadi Party को एक और झटका लग गया है। एक और एस पी विधायक ने क्रॉस वोटिंग कर दी है। ये इस वक्त की बड़ी खबर है। तो दस विधायक, और देखिए सपा एम एल ए हाकिम चंद बिंद, बीजेपी को इन्होंने वोट दे दिया है। तो इस वक्त की बड़ी खबर प्रयागराज के हड़िया से है।
पैकेज मिलेगा, और जो भी दबाव बना सकते थे वो दबाव बना करके इन्होंने वोट लिया है।
मनोज पांडे के जाने क्या कहेंगे, आपके बड़े करीब थे, आपने मुख्य सचेतक बनाया था उनको,
नहीं, किसका क्या पता कि कौन क्यों जा रहा है। अब सम्मान भी किसी को अच्छा नहीं लग रहा तो हम क्या करें उसके लिए। लेकिन ये सब कुछ जनता देख रही है। अपनी अंतरात्मा से अगर वोट दिया तो उनकी अंतरात्मा फेस कैसे करेगी जनता को जिसने चुन करके भेजा है।
और पैकेज डील की आपने बड़ा आरोप लगाया कि पैकेज दिए गए हैं, क्या आपको लगता
पैकेज होगा, किसी को सिक्योरिटी मिलेगी, किसी को ठेका मिलेगा, किसी को सम्मान का भरोसा दिलाया जाएगा, किसी को लोकसभा की टिकट का भरोसा दिलाया जाएगा, किसी को कहा जाएगा कि अभी रुक जाओ, इंतजार करो, पहले उन्हें शपथ दिला दें फिर आपको शपथ दिला देंगे।
पल्लवी पटेल का वो वो नहीं आई है, क्या उनसे भी कुछ टूटा है?
उनका लक्ष्य कुछ और होगा, उनको Samajwadi Party को कुछ समय रहना था, अब वो लक्ष्य कुछ और होगा उनका।
एक आखिरी सवाल आपसे, राम मंदिर और सनातन की जो बात की जा रही है, ये कहा जा रहा है कि आप लोगों ने रोका, मंदिर नहीं जाने दिया, आरोप लगा रहे हैं जो विधायक क्रॉस कर रहे हैं वो।
अरे वो कुछ नहीं, वो खुद ही भगवान राम को नहीं मानते, हमने अकेले में देखा उनको।
आप तो शिव जी के पास, शिव जी को आपने
हम शिवजी नहीं, सब भगवानों को मानते हैं।
शुक्रिया शुक्रिया। तो अखिलेश यादव Samajwadi Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष, ABp news से एक्सक्लूसिव बातचीत उन्होंने की है और उन्होंने कहा है बातचीत में कि हमने जो ये जा रहे हैं विधायक, ये सब जाने के पीछे इनका मंशा है कि ये इनके ऊपर दबाव है और पैकेज है, उसके चलते जा रहे हैं। ABp news से बातचीत में कहा और पल्लवी पटेल से भी कहा है कि उनकी के बारे में कहा उनकी राहें अलग हो गई होंगी। कैमरामैन हेमंत के साथ अभिषेक उपाध्याय, ABp news, लखनऊ।
तो यूपी में क्रॉस वोटिंग हुई है और Samajwadi Party मुखिया ने कहा कि सभी को पैकेज मिले हैं और ये पैकेज का लालच उन्हें उस ओर ले गया है।